दोस्तों, आप सभी का स्वागत है soam academy यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, UP b.ed entrance exam 6 अगस्त 2021 का जो क्वेश्चन पेपर हुआ है, उसमें भाग पेपर वन का जो है आपका सामान्य ज्ञान का, उसके सभी क्वेश्चन लेकर के हम आपके सामने हाजिर हैं। क्वेश्चन इस प्रकार से है। पहला क्वेश्चन है, भारतीय केसर अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? सही आंसर होगा जम्मू कश्मीर। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन के द्वारा सम्मिलित किए गए? तो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ और ये मौलिक कर्तव्य जो है भारत के संविधान में जोड़े गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे पुरानी पत्थर की संरचना कौन सी है? तो सही आंसर होगा सांची का स्तूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोबस और डिमोस किस ग्रह के उपग्रह हैं? तो इसका आंसर आप जो है कमेंट्स बॉक्स में दीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कपास की वृद्धि के लिए कौन सी मिट्टी जो है उत्तरदायी है? तो सही आंसर होगा काली मिट्टी में कपास की फसल जो है सबसे अच्छी होती है। कूच बिहार ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? सही आंसर होगा क्रिकेट। मायोपिया किस अंग को प्रभावित करता है या संबंधित है? तो मायोपिया जो रोग है ये जो है आँख को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ग्रैमी पुरस्कार जो है संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। सपनों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो सही आंसर होगा ओनियोलॉजी। ओनियोलॉजी के अंतर्गत जो सपनों का अध्ययन होता है वो किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सिक्किम को किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? तो सही आंसर होगा पैंतीसवां संविधान संशोधन। पुस्तक आर के नारायण द्वारा नहीं लिखी गई है, तो इसमें आर के नारायण की जो पुस्तक थी वे दी गई थी तीन, और चौथी एक ऐसी पुस्तक थी जो नहीं दी गई थी। इसके अभी हमें जो है ऑप्शन पता नहीं चले हैं, जैसे ही पता चलेंगे आपको आंसर बताएंगे। आप भी कमेंट्स बॉक्स में इसका आंसर बताने का प्रयास करें। कोरोना वायरस का पहला जो मामला है वो कौन से राज्य में आया? तो सही आंसर होगा आपका केरल। वन इंडियन गर्ल किसकी पुस्तक है? ये आंसर होगा चेतन भगत। देखिएगा, चेतन भगत की पुस्तक जो है हमेशा एग्जाम में पूछी जाती है, तो ये हमेशा आपको कंठस्थ रखनी चाहिए चेतन भगत की सभी पुस्तकें। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? बिल्कुल सामान्य क्वेश्चन है, आंसर होगा न्यूयॉर्क, अमेरिका। कंप्यूटर में एक बाइट बराबर होता है, तो ये सही आंसर हो जाएगा आठ बिट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ी सिंचाई की नहर कौन सी है? तो इंदिरा गांधी नहर जो है ये सबसे बड़ी सिंचाई जो है भारत के अंतर्गत करती है। उत्पाद शुल्क किस पर लगाया जाता है? तो उत्पादक जो होता है उस पर लगाया जाने वाला शुल्क को कहा जाता है उत्पाद शुल्क। रेडियो का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो साइंस का क्वेश्चन है, आंसर होगा जे मार्कोनी। ऊँटों के लिए प्रसिद्ध मेला जो है कहाँ पर लगाया जाता है? तो राजस्थान के पुष्कर में ये मेला लगाया जाता है। तानसेन सम्मान किस प्रदेश द्वारा दिया जाता है? सही आंसर होगा मध्य प्रदेश के द्वारा दिया जाता है। संगीत के क्षेत्र का सम्मान है और तानसेन सम्मान ये मध्य प्रदेश के द्वारा दिया जाता है।
प्रोग्रामिंग के लिए विकसित की गई प्रथम कंप्यूटर लैंग्वेज कौन सी है? तो सही आंसर होगा सी लैंग्वेज। पहली कंप्यूटर लैंग्वेज जो है सी लैंग्वेज होगी। इससे पहला क्वेश्चन है, ओलंपिक पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन सी है? तो ये जो है कर्नल, जो कर्णम मल्लेश्वरी है, इसके लिए सही आंसर होगा। पेंसिल में किसका प्रयोग किया जाता है? सही आंसर होगा ग्रेफाइट। मिस वर्ल्ड का खिताब भारत में किस महिला को सर्वप्रथम दिया गया? तो रीता फारिया इसके लिए सही आंसर हो जाएगा।
सब्सक्राइब को पैदल।
चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यूपी b.ed की सभी जानकारी आगे इसकी काउंसलिंग कैसे होनी है और कैसे आपको जो है रैंक मिलेगी और कैसे आपको जो है सब्जेक्ट चॉइस करने हैं, सभी जानकारी आपको दी जाएगी। और अगले पेपर का सॉल्यूशन भी आपको दिया जा रहा है। इसके बाद हिंदी के पेपर का दिया जाएगा, उसके बाद सेकंड पेपर का। अगला क्वेश्चन है, किस देश में अंडर 19 जो क्रिकेट का वर्ल्ड कप है वो जीता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। देखिएगा इसमें लिखा हुआ नहीं है, लेकिन बांग्लादेश इसका सही आंसर हो जाएगा। 2021 में जौ का उत्पादन किस प्रदेश में सर्वाधिक हुआ? तो सही आंसर होगा इस बार जो हुआ है वो मध्य प्रदेश के अंतर्गत हुआ है। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो ये प्रत्येक वर्ष जो है 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, यूपी का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? तो ये सही आंसर हो जाएगा आपका अशोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लासी का युद्ध कब हुआ? तो ये हुआ आपका सत्रह सौ सत्तावन में। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 किसने जीता? तो नावोविका जोकोविका कुछ इसी तरीके का ऑप्शन था, वो आपको मिला होगा, तो वो सही आंसर हो जाएगा। और काफ़ी क्वेश्चंस हैं जिसका हम अभी आपको सॉल्यूशन देंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अन्य वीडियो के लिए भी आप चैनल से जुड़ जाइएगा। यूपी b.ed की एक एक चीज़ की बारीकी से जानकारी आपको दी जाएगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो बेहतर लगा हो तो शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। जय भारत।